जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, स्पर्श की पेंशन का SMS आ चुका है। हर महीने की 22 और 23 तारीख को यूजुअली स्पर्श सॉफ्टवेयर सभी pensioners को SMS भेज के ये बता देता है कि आपकी पेंशन कितनी आएगी और कितने तारीख को आपके खातों में आएगी। तो आज 23 जुलाई 2024 बजट में तो भूतपूर्व सैनिकों और फैमिली pensioners को निराशा हाथ लगी, लेकिन स्पर्श ने एक छोटी सी खुशी दे दी है। स्पर्श ने SMS भेज दिया और SMS भेज के जुलाई की पेंशन के बारे में अपडेट जारी कर दिया है। देखिए, अभी अभी प्राप्त इस SMS के अनुसार, जिसमें आपका नाम लिखा है, आपका स्पर्श का पीपीओ नंबर लिखा है, साथ ही साथ आपके बैंक अकाउंट के लास्ट फोर डिजिट लिखे हैं, आपको सूचित किया है कि आपके खाते में जो आपकी मंथली पेंशन है वो 31 जुलाई 2024 को स्पर्श पीसीडीए पेंशन प्रयागराज द्वारा क्रेडिट कर दी जाएगी। तो जुलाई की पेंशन की SMS का जो इंतज़ार था वो आज ख़त्म हुआ है। हो सकता है कि सभी डिफेंस pensioners को ये SMS ना मिला हो, तो आप 24 जुलाई 24 का इंतज़ार करें, आपको SMS मिल जाएगा। और यदि SMS नहीं भी मिलता है तो आपकी जुलाई की पेंशन रोकने वाला कोई नहीं। जुलाई की पेंशन सही समय पर सही पेंशन आपके खातों में 31 जुलाई 2024 को क्रेडिट हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी अपडेट जुलाई की पेंशन को लेकर। अब इस पेंशन के साथ लाखों pensioners को उम्मीद थी कि ये जो पेंशन है, ये पेंशन one rank one pension three के साथ आएगी, यानी O R O P three की टेबल के अनुसार आएगी। लेकिन O R O P three की टेबल अभी बहुत दूर है। सरकार O R O P को लेकर गंभीर नहीं है। हो सकता है कि O R O P सही समय पे आए और हो सकता है कि इसमें सालों लग जाए। हो सकता है कि पूर्व सैनिकों को फिर से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का दरवाज़ा खटखटाना पड़े, क्योंकि सरकार इन मुद्दों के ऊपर गंभीर नहीं है। जब सरकार ने सब कुछ करके पूर्व सैनिकों के लिए, कर्मचारियों के लिए करके दिया, फिर भी सरकार को औंधे मुंह खानी पड़ी, यानी लोकसभा चुनाव 2024 में झटका सहना पड़ा। तो अब ये सरकार भी कर्मचारियों और pensioners को झटके पे झटके देगी, जिसको अब कर्मचारियों और pensioners को सहन करना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी अपडेट थी जुलाई 2024 की पेंशन के बारे में। आपकी क्या राय है कि क्या जुलाई की पेंशन O R O P three के साथ में आनी चाहिए थी, या फिर अब आपको ऐसे ही संतोष करना पड़ेगा? अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए रखें और वीडियो को शेयर करें। जय हिंद।